भारत और चीन की सीमा से लगा हुआ एक सुन्दर सा देश है जिसका नाम भुटान है यह देश बाहरी दुनिया के लिए एक अभूज पहली की तरह है भुटान में भी देशियों को पहले घुसने तक नहीं दिया जाता था पर अभी सीमित प्रियाटक ही भुटान जा पाते ह हैं भुटान के सीमा तिबबस से मिलती तो है पर पूरी तरह से बंध है इस छोटे से हिमालई देश के बारे में भी देशे भी बहुत कम ही जानते हैं दोस्तों बने रहे एंद तक हमारी इस वीडियो के साथ क्योंकि आज के इस वीडियो में भुटान देश के बारे में को सब्सक्राइब कर लीजे ना और साथ में लगी जो घंटी है ना उसे भी दवा देना भुटान की राजा जिगमे सेखर नाम ग्याल वांचुक है वे किसी भी देश के सबसे कम उम्र के राष्ट्या ध्यक्षें भुटान की राजधानी थिम्पू है जो भुटान के पक्ष ये छेतर है जिसके उत्री छेतर में उची उची परवते हैं जिन में से सबसी उची चोटी कूला कांगरी है जिस पर अभी तक कोई चणह नहीं पाया भुटान का 60-70 फिस्दी हिस्सा जंगल से घिरा हुआ है आपको एक बात बता दें की यहां के अधिकतर लोग खेती पर बढ़ी निर्वर हैं और यहां के लोग हमेशा जंगल बढ़ाने की कोसिस करते हैं इनका यह मानना है कि धर्ती पर कम से कम 60% जंगल होना चाहिए दोस्तों यह तो बड़ी अच्छी बात है भुटान को the land of thunder dragons कहा जाता है वहीं इसका नाम द्रक यू है जिसका मतलब होता है ड्रेगन का देश गजब तो यह है कि भुटानी लोग अपने घरों को ड्राक यूल कहते हैं जिसका मतलब बरफीले ड्रेगन का घर होता है आपको यह जानकर बेहदी अश्यर होगा कि इस देश में सन 1994 तक बिदेशियों के घुसने पर पवंदी थी 1994 में पहली बिदेशी पर्याटकों को घुमने की आजादी मिली वो भी अमंतरन मिलने के बाद यहां की सरकारे पर्याटकों की संख्या को सीमित रखती है और दक्षीन एसिया के बाहर से आने वालों से 250 डॉलर प्रती दिन के हिसाब से पैसा बसूलती है इसे पर्याटन आय भारत ही उनका ख्याल रखता है टीवी और इंटरनेट पर बेन हाँ आपने सही सुना भुटान में 2001 से पहले तक टीवी और इंटरनेट पर प्रतिबंधित था यहां एक ही राजसाही और लोग तांत्रिक बेवस्ता है यहां पहला चुनाब सन 2008 में करवाया गया था भुटान का मुख आर्थिक सहोगी देश भारत ही है क्योंकि तिबबस से लगने वाली सीमा को भुटान ने बंद कर रखा है भुटान दुनिया का अकेला ऐसा देश है जिसने सन 2004 से तंबाकू पर पुरी तरह से बेन लगा दिया है वहीं सराव और ड्रक्स अभी भी परिस असानी का सबब बने हुए हैं कही लिहास से भुटान अंतर राष्टी ट्रेंट्स में अग्रेनी रहा है प्लास्टिक की थेलिया तो वहां सन 1999 से ही प्रतिबंदित है और तंबाकू लगवग पूरी तरह से गैर कानूनी है भुटान के बिटेन के साथ कुट नितिक नहीं बनाए मानिए आप दिल्ली में घूम रहे हो और आपको एक भी ट्रेफिक लाइट ना मिले तो आप चौक जाएंगे लेकिन भुटान की रजधानी थंपू में ऐसा ही है वहां ट्रेफिक लाइट की जगा ट्रेफिक ओफिसर्स होते हैं हाला कि एक समय में यहां पर रेट लट लगाई गई थी लेकिन लोगों को बिरोहत के बाद इनको भी हटा दिया गया भुटान अपने जीवन अस्तर को सकल राष्टिये खुसी से नापता है ना कि सकल घरेलो उतपाद जीडेपी से सरकार का कहना है कि इसमें भौतिक और मानसिक रुप से ठीक होने के बीच संतुलन कायम किया जाता है भुटान के 70% युवा बेरुजगार है और जीडेपी के संदर में या दुनिया के सबसे गरीब देशों में से एक है भुटान का मुख निर्यात बिजली है वा भारत को पन बिजली बेचता है इसके अलावा लकडी, सिमेंट, क्रिसे उ जादी नहीं है भुटान में अधिकारिक धर्म, बहुत धर्म की महायान साखा है जिसका अनुपालन देश की लवग तीन चौधाई जनता करती है भुटान के हिंदू धर्मी नेपाली मुल्के लोग है तो ये थे भुटान देश के बारे में कुछ बेहदी मज़ेदार फै झालो